दोस्तों, अगर आप लोग कोई भी अपना कारोबार स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर आप लोगों का पहले से ही कोई भी कारोबार चल रहा है और आप उसे और बढ़ाना चाहते हैं और आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप गवर्नमेंट की तरफ से ई मुद्रा लोन ले सकते हैं। ई मुद्रा लोन आप लोग पचास हजार रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक ले सकते हैं, जो कि आप लोग अपने बिजनेस में लगा सकते हैं और जैसे जैसे आपका बिजनेस ग्रो होगा वैसे आप लोग गवर्नमेंट को ई मुद्रा लोन निपटा सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि अगर आप अपना कोई भी नया काम स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर आपका कोई भी पहले से काम चल रहा है और आप उसे बढ़ाना चाहते हैं तो आप किस तरह से प्रधानमंत्री ई मुद्रा लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें आवेदन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड और पासपोर्ट साइज के फोटो होने चाहिए और इसमें कोई आपके पास वैलिड इनकम प्रूफ नहीं मांगा जाएगा। सिर्फ आप जो भी काम कर रहे हैं या फिर आप जो भी काम स्टार्ट करना चाहते हैं उस काम की डिटेल आपको फिल करनी पड़ेगी। तो प्रधानमंत्री ई मुद्रा लोन तीन प्रकार का होता है, आप अपनी जरूरत के मुताबिक ले सकते हैं। सबसे पहला होता है शिशु लोन, इसमें आप लोग पचास हजार रुपए तक का लोन ले सकते हैं। अगर आपकी जरूरत और बड़ी है और आपको पचास हजार रुपयों से और ज्यादा रुपया चाहिए तो आप लोग किशोर लोन ले सकते हैं। इसमें आप लोग पचास हजार रुपए से लेकर पांच लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका बिजनेस काफी बड़ा है या फिर आप लोग एक बड़े पैमाने पर बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप लोग तरुण लोन ले सकते हैं। इसमें आप लोग पांच लाख रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। तो जिस प्रकार की आपकी जरूरत हो आप लोग उसी प्रकार के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप लोगों को इनमें से किसी भी प्रकार का लोन चाहिए है तो आप किस तरह से आवेदन कर सकते हैं और किस तरह से आप लोगों को फॉर्म को फिलअप करना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको तीनों ही तरह के लोन के बारे में देखने को मिल जाएगा। जैसे कि सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो शिशु लोन, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो किशोर लोन और इसी के साथ आप यहाँ पर देख सकते हो तरुण लोन। शिशु लोन में मैंने आपको बता दिया है कि आप पचास हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं और वहीं किशोर लोन में आप पाँच लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं और साथ ही तरुण लोन में आप दस लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। अब अगर आपको इनमें से किसी भी लोन की ज़रूरत है तो आपको उसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे कि मुझे यहाँ पर किशोर लोन की ज़रूरत है तो किशोर लोन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पर आपके सामने तीन फॉर्म्स आ जाएंगे। सबसे पहला फॉर्म है यहाँ पर कॉमन लोन एप्लीकेशन फॉर्म, इसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर शिशु लोन और इसके बाद चेक लिस्ट ऑफ शिशु एप्लीकेशन। तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म फॉर शिशु वाले ऑप्शन के सामने ही डाउनलोड का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो डाउनलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस फॉर्म को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपके सामने ये फॉर्म कुछ इस तरह से आ जाएगा, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो।
अब आपको इस फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक फोटोग्राफ लगा देना है, आप जिसके भी नाम से लोन लेना चाहते हैं। अब आपको यहाँ पर बैंक का नाम फिल कर देना है, आप जिस भी बैंक से लोन लेना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को सभी कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, जैसे जैसे कि एप्लीकेंट का नाम फिल करना है, उसके फादर या फिर हस्बैंड का नाम फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर बिजनेस एड्रेस यानी कि आप जो भी काम कर रहे हैं उस बिजनेस का एड्रेस क्या है वो आपको फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और इसी के साथ यहाँ पर आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट भी देना पड़ेगा। केवाईसी डॉक्यूमेंट में आप यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं, आधार कार्ड दे सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, ईमेल आईडी फिल कर देनी है। इसी के साथ यहाँ पर इस फॉर्म में जो जो कुछ मांगा जा रहा है आपको फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर फिल करना है। यहाँ पर आपको name of bank branch, branch bank का नाम फिल करना है। यहाँ पर आपको लोन अमाउंट फिल कर देना है, आप जितने भी रुपए का लोन लेना चाहते हैं। ऊपर वाले फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को भी फिलअप करना पड़ेगा, जिसमें कि आपको डेट फिल करनी है। इसके बाद यहाँ पर प्लेस का नाम, इसके साथ यहाँ आप लोगों को यहाँ पर अपने सिग्नेचर वगैरह कर देने हैं और इसके साथ में आपको अपने आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी को अटैच करके और इन दोनों ही फॉर्म को अटैच करके आपको आप जिस भी ब्रांच में प्रधानमंत्री E mudra loan का लाभ लेना चाहते हैं उसमें आपको जमा करना पड़ेगा। जमा करने के बाद आपके फॉर्म का वेरिफिकेशन किया जाएगा। देन वेरिफिकेशन करने के बाद आपको प्रधानमंत्री E mudra yojana के तहत लोन दे दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों ये जो प्रोसेस है ये मैंने आपको ऑफलाइन ही बताया है। अगर आप लोग प्रधानमंत्री E mudra loan online लेना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी पहले ही एक वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप लोग उस वीडियो को देख करके ऑनलाइन ही E mudra loan के लिए भी आवेदन कर सकते हैं।